जाहिन साथियों वेलकम बैक तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से भारत के वनस्पती जगत में देखा जाये तो हमने पहला चीज पढ़ लिया कि पांच प्रकार के जंगलों में से पहला जंगल जो था वो था उस्निकटी बंदिये सदा बाहर वन अब हम पढ़ते हैं दूसरा प्रकार वो है उस्निकटी बंदिये पर्ण पाती वन जी है पहला का जो पहले दो शब्द हैं वो सेम है यानि कि बारिश भी और धूब भी मगर दूसरा जो चीज है वो सदा बाहर कह रहा है और यहां कह रहा है पर्ण पाती पर्ण पाती का मतलब हो गया पत , बिन्टर के समय प्रिखश पाइज आते हैं paste नहीं तो आइए नहीं दोर सै एक भी पेड़ोकिं इनध। यहीं तो बिनकर के समय बरल यहां पर इन धोले नहीं देते हैं। किस प्रकार की वन में पर्ण पाती वन में वो साल भर में एक बार शीत काल में विंटर सीजन में अपनी पतियां जड़ देती है चलो अब ये बात तो समझ में आ गया नाम से कि पर्ण पाती मतलब पत जड़ी वन साल भर में एक बार पतियां जड़ देंगी तो ये कहां पाये जाएंगे भारत में आई साल भर में अगर पतियां एक बार जढ़ती हैं तो ये कहां पर पाये जाएंगे ये ऐसे जगा पाये जाएंगे जहां पर बारिश उतना नहीं होता जितना की सदा बाहर वनों में होता है क्या था सदा बाहरवन का में स्पेशालिटी यहां परियात मात्रा में पानी पाया जाता है मगर परण पाती में पानी क्यों अगर पानी जरा सा कम रहेगा तभी तो वो पानी बचाने के लिए अपने पत्तियों को जड़ देंगे पानी दो इसके पहले लोग कहते हैं कि पानी पिलाना शबाब का काम होता है मगर अब पानी की भी कीमत होने लगी है हम आप अभी भी नहीं समझें मगर यह पेड जो हैं बहुत पहले से समझ चुके हैं और वो जानते हैं कि किस तरीके से पानी को बचाया जाए यहां पर हम समर से बुल लगा लिए, फ्री का माल है, गाड़ी धो रहे हैं, गाड़ी धो दे-धोते मन किया, तो फिर जमीन भी धो दिये, धूल उड़ रहा है तो पूरा पानी से दम उसको गिला करके रख दिये, कहीं ने कहीं हम मिस्यूस करते हैं किसी चीज का, अभी तक भी दिमाग ठिकाने आया है, और अभी आयेगा भी नी, यह नेचर रहा है, इंसानी फितरत रहा है, जिसके पास बहुत ज़एदा पैसा रहता है, वह भूल जाता है, कि वह प्रकृति की अधीन है, वह सोता है, सब कुछ खरीद लेगा वो, तो यह इंसानी फितरत है, क्या और तो और इस करोना काल में व्रिक्ष कितने जरूरी पॉधे कितने जरूरी हैं इस बात का भी आइसास हुआ होगा कि अभी तक तो लोगों को लगता था कि oxygen तो हवा में है सांस लिए फेफड़े में दम oxygen आ गया बट अब तो oxygen भी आपको शिलेंडर खरीदना पड़ रहा है क्योंकि oxygen हमें कम मिल रहा है तो जब आपके लंग्स कमजोर हो जाएगे आप आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे क्योंकि खुद कहता है अड़ाहारायो हमने क्या पढ़ाथ दोसो सेंटीमीटर ज्यादा बारिश हो दो दोस्तों देखा जाए यहां पर कितने बारिश होने पर उसélior यूस जग Director जो है 200 से 70 सेंटिमीटर तक जहां पर बारिश होगी 200 से 70 सेंटिमीटर तक जहां बारिश होगी वह जगह आपका यह हो गया आपका पर्वतिय चेत्र है ठीक है यह हो गया आपका अरावली का छेत्र आपका रेगिस्तानी छेत्र हो गया यह आपका गुजरात का छेत्र हो गया जहां कच्छ है तो यह आपका हो गया इसके बाद आपका यह पठारी छेत्र थोड़ा सा आपका छूड़ जाता है ठीक है तो अब जरा देखें आप यह जो आपके बीच में जो है पर्ण पाती यानि की पत जड़ी वन जिसे हम मनसुन फॉरेस्ट भी कहते हैं क्यों कहते हैं अभी समझते हैं उसे यह आप देख सकते हैं भारत में सबसे ज्यादा छेत्रगर कोई कवर कर रहा है सबसे ज्यादा छेत्रगर कोई कवर कर रहा है यह आप देख सकते हैं बिंदी बिंदी हमने दिया इस पर तो वो कौन कवर कर रहा है देसीडियस फॉरेस्ट ठीक है मनसुन फॉरेस्ट पर्ण पाती फॉरेस्ट कई नाम हो गए इसके याद रखेंगे तो एक तो होगे आपका मनसुन भी कहा जाता है इसे मनसुन फॉरेस्ट भी कहा जाता है ठीक है क्यों क्योंकि भारत में अधिकतर एरिया यह कवर करता है और यह पूरा का पूरा कंडिशन जो वर्षा के अनुसार डिल करते हैं जहां पर दो सो से संटिमीटर तक की बारिश हो हो ठीक है अब आगे बढ़ा जाए और इंग्लिश में क्या कहते हैं डेसी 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 डेस फॉरेस्ट कहा जाता है तो तो अब आप जरा इस मैप को देखें और इस से समझने की हम लोग कोशिश करते हैं कौन-कौन से ऐसे छेत्र दिख रहे हैं आपको कि जहां आपको प्रदेश में रहते हैं तो उत्तर प्रदेश का यह अब जड़ा सोचिए कि ठंड़क के समय पत्तियां जढ़ जाती नहीं जढ़ जाती हैं ज़ड जाती हैं क्योंकि वह उस समय ना उनको धूप परयाप्त मात्रा में मिलता है और धूप ना मिलने के कारण वह कोशिश करत है क्योंकि पत्तियां कहीं ना कहीं भोजन बनाती है वह हमारे स्टूरिक की करने प्राप्त करके भोजन बनाती है फोटो सिंतेस प्रकास तंसलेशन जिसे कहा जाता है जब नहीं प्राप्त करते तो वह क्या करते प्तियां एक साथ जढ़ देती है तो अब बताइए वह कौ और कौन-कौन से पेड़ आप देख सकते हैं, बरगत देखते हैं, है ना, तो ये सब जो पेड़ हैं, ये सब पर्ण, पाती, व्रिक्षो के अंतरगत आते हैं, डेसीडियस फॉरेस्ट में आपको पीपल, नीम, सीसम, और जामुन, महुआ, ऐसे ऐसे पेड़ों के नाम, जो आपके छेतर में दिखते हैं, वो सब आपका ये डेसीडियस, ट्रॉपिकल डेसीडियस फॉरेस्ट के अंतरगत आता है, याद रखेंगे, एक्जाम में कभी-कभी पूछता है, कि मनसुन फॉरेस्ट किसे कहा जाता है, तो आप्शन दे देंगे आपको, एवर्ग्रीन अथलीवन या परणपातिवन, तो उत्तर क्या लिखेंगे आप, परणपाति या पतजड़ीवन, जो भी इसमें लिखा होगा दोनों में से, तो परणपातिवन को तीन नाम दिये गए है, परणपाति, पतजड़ी, मनसुन और इंग्लिश में डेसीडियस, तो ये समझना जरूरी है कि भारत के भागोलिक संद्चना के साथ साथ भारत में होने वाले वर्षा के वित्रण को भी समझना बहुत जरूरी है अगर आप भारत के भागोलिक संद्चना को समझ लिए भारत में होने वाली बारिश को समझ लिए तो वनस्पती जगत चुटकियों में आत्साइंगे बहुत जरूरी है कि एक चेप्टर के साद दूसरे चेप्टर को को रिलेट करना और दूसरे चेप्टर के BAGFUS को समझना। यह मत सोचिए। छत्म होगे हैं तो फिर उसका दूसरे चेप्टर से कोई लेना देना नहीं है। ऐसा नहीं है . जोग्रफी है तो इसमें हर चीज इंटर रिलेटेड़ है तो थोड़ा आपको ध्यान देना को भूलना नहीं है तो अब देखिए इसमें कौन-कौन से राज्ये आ रहे हैं आप देख सकते हैं उत्तराकंड का कुछ इलाका आ रहा है उत्तरप्रदेश बिहार अंतरगत आता है कभी आप अगर जाईए अगर मद्रप्रदेश जाएंगे जवाब तो वहां पर आपको ऐसे बन दिखेंगे अब अगर मैं आपसे पूछू कि एक जंगल में आप गए हो जंगल में आप गए हो और जंगल में वह समय पर्ण पाती पत जड़का है सोचिए तो आपको कौन सा रंग लिखेंगा अलशा और नहीं दिखेंगगा पतियां सब गए इतनी यूनिटी होती है इतने बड़े च्छेट्र में वह एक साथ पतियों को जड़कर आपको लिखेगा आपको औरेंज ब्राउन यही सब कलर दिखेंगे औरेंज ब्राउन येलो मतलब कहीं न कहीं वह रेड कलर का ज्यादा उनके साथ शेड मिलेंगे अब सूचिए जब हरियाली नहीं है तो यहां पर जीव कौन से पाये जाएंगे तब क्या यहां हाथी दिखेंगे आपको बहुत जादा यहां पर आपको बहुत ज़्यादा कौन से पशु दिखेंगे जो मांसा हारी जीव होते हैं लेपर्ड्स, तेंदुए, शेर, बाग, चीता, भालू, है ना लकडबग्गे, यह ऐसे जीव जनतुओं की तादात आपको वो ज़्यादा मिलेगा जो बहुत ज़्यादा पेड़ों पर आश्रित नहीं रहते, नोड़ा, मिलेंगे आपको मगर यहां पर आपको एक विशेश वर्ग को भी लेकर चलना है, वो कौन से हो जाएंगे आपके यहां पर जैसे आपने ले लिया, कि आपने ले लिया टाइगर, टाइगर आपको इस छेत्र में मिल जाएंगे, रण थमबोर, चंदर प्रभा, यह सब जो आपके वन है, वाइल डाइफ सेंक्टूरीज है, अभ्यारण, यह आपको मिल जाएंगे यूपी में, तो जैसे टाइगर हो उसके बाद हाइनाज हो गए, लकडबग्य हो गए, फॉक्स, ऐसे पशूर, ऐसे जानवर आपको ज्यादा मिलेंगे, क्लियर है, आइधिंक, बहुत सारी चीजे आपको समझ में आ रहा होगा, ध्यान क्या देना है, प्रकृती के अनुसार अपने आपको जो ढ़ाल लिया, वही अनुकूलन है, वही प्रकृती अनुकूलन कहलाती है, एडाप्टेशन कहलाती है, ठीक, तो वनस्पती जगत ने अपने आपको ढ़ाल लिया है, जहां बारिश ज्यादा होई, वहां पतियों ने अपना अधम चोड़े-चोड़े पति हैं, भाया लो कितना लेना है, अधम एंब्रेला की तरह चाते की तरह पानी की बुंदे उस पर गिरती है, मगर जहां नहीं उतनी बारिश होती है, वहां वो क्या करते हैं, अपने पतियों को जड़ देते हैं, जहां ज़ड़ दे रहे हैं, तो यह जो छेतर है आपका, और जब यहां ज़्यादा घास अला कर रखा है, बहुत ज़्यादा तोर पे आप यहां पे ऐसे जीव जन्तुओं को देखेंगे, ठीक है, तो यह था आपका, डेसीडियस मनसून फॉरेस्ट, क्लियर है, मनसून डेसीडियस फॉरेस्ट, पर्णपाती, पत जड़ी, बारिश कितनी होती है, 200 सेंटीमीटर के मध्य, कौन-कौन से छेत्रों में पाया जाते हैं, भारत के मध्य की छेत्र से लेके, दक्षिन की छेत्र तक अधिकतर राज्यों में ये फैला है, उत्तर प्रदेश, बिहार, जहारकन, चतिसगर, राजस्थान का कुछ हिलाका है, MP का बहुतायात हिलाका MP का कवर कर रहा है, अब ये समझते हैं, कि ये decidious forest, कई चीजों में सदा बाहर बन से अलग तो मिली रहा है, एक चीजों में और अलग है, वो है घनत्व में, जितने घने यहां के पेड़ थे सदा बाहर में, उतने परणपाती में नहीं होते, थोड़ा सा दूरी बना के रखते हैं, और तो चाहिए, तो किसानों ने या हम सब ने क्या किया है, कि हमने decidious forest को बहुत काट के, हमने मैदान बना दिये, खेती के लिए जमीन बना दिया, तो कहीं न कहीं, और plots, plotting भी बहुत बढ़ी चीज है, केवल किसानों की बात नहीं है, यहां पर plotters, हमने रियाइशी मकान बहुत ब कर दिये, हमने decidious forest को काट के इदम से हम यह जगा तो इसके लिए बहुत है, इन्हों ने अपने आपको ढाला तो, मगर हमने इनके जगा का अतिक्रमन कर लिया, कबजा कर लिया इनके जमीनों पर, तो हमने यहां के सारे बन काट दिये, यहां पर हमने खेती बारी का इलाका यहां का इलाका है, यह सब महाराष्ट का है, तो हमने अधिकतर decidious forest बहुत सिकुड गए, इनकी मात्रा उतनी अब रह नहीं गई है, हमने इनकी काट कर हटा दिया, अब किसी के बगीचे में चार-पांच पेड़ सीसम दिख जा रहे है, पीपल दिख जा रहे है, किसी कोने म पेड़े मिलते हैं, तो कोई मतलब नहीं रह गया है, तो बहुत जादा हमने क्या किया, इस छेत्र का हमने दोहन किया है, समझ रहे हैं, हमने बहुत जादा exploration इंस अब एरिया का किया है, किसी भी देश में, 33% भूमी, जेखिए ये एक नियम, एक लौ है, क्या कहा जाता है, कि हर देश में उसके पूरे एरिया का 33% भाग वन होना चाहिए, कितना हिस्सा है, भारत का कुल छेत्र कितना है, 32,87,499, ठिक, इतना भारत का कुल छेत्र फल है, square km, ठिक है, इतना हिस्सा भारत का कुल छेत्र फल है, यानि यह भारत का total area इतना है तो 33% तो जंगल होना चाहिए था ना तो जंगल तो पुरे भारत में था था बट हमने काट काट के काट काट के आज के समय में approximately 7 lakh साथ लाक का छेत्र ही साथ लाक एरिया साथ लाक स्वाइर किलोमेटर का एरिया ही हमारे पास जो है किसमें है वो अब जंगल के छेत्र में तो इसका मतलब नियर अबाउट 21% लगबग 21% ही हमारे पास जो है अब वन छेत्र रह गए यानि कि धिरे धिरे कम ही हो रहा है जितना यह कम होता जाएगा हम अपने एको सिस्टम को डिस्टर्ब कर देंगे जो हमारी पाइस्टिती की तरंत्र है वो कहीं न कहीं खराब हो जाएगी और आने वाले समय में हम औ और भी बड़ी से बड़े आपदा का सामना करना पड़ेगा और जब हम प्रकृति के संतुलन को बिगाड़ेंगे तो प्रकृति अपने संतुलन को वापस बनाने के लिए इनसान को उसकी अवकात जरूर दिखाएगी तो दोस्तों यह था आपका पर्ण पाती बन के बारे अर्म प्रेगो यह जरूर लाइट अपने हम पोले प्रकृति हैं।